Hello everyone, this is Pankaj और welcome back to code with Pankaj. So guys, आज की जो वीडियो है बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है और इसका टॉपिक भी एकदम मस्त टॉपिक है। तो आज की जो वीडियो रहेगी वो अगर हमारे पास कोई Full-Stack Application है, हमने उसका कोड लिख लिया है, कंप्लीट कर लिया है, लोकल होस्ट पे चल रहा है अच्छे तरीके से, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट हमें क्या करना है, उसको होस्ट करना है। होस्ट करने से होगा क्या कि हमारे पास एक पब्लिक लिंक आ जाएगी, हम चाहे तो उस लिंक को अपने रिपोजिटरी में सेव कर सकते हैं एज ए सैम्पल और या डेमो बोल सकते हैं आप, या फिर हम उसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, रिज्यूम में शेयर कर सकते हैं और जिसको चाहे हम उसको शेयर कर सकते हैं। आपके पास एक लिंक आ जाएगी। तो जैसे गूगल डॉट कॉम आप खोलते हैं ऐसे अपनी वेबसाइट को खोल पाएंगे फुल स्टैक की। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। मैं आपको लेके जाता हूँ सबसे पहले वी एस कोड पे। उससे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि ये जो फाइल्स आपके सामने हैं ये मेरे प्रोजेक्ट की सारी फाइल्स है जो मैंने बनाया है। मैं वी एस कोड पे दिखाता हूँ आपको मैंने क्या कैसे क्या क्या किया हुआ है। मैं ओपन करता हूँ वी एस कोड और आपके सामने मेरा सारा फोल्डर, स्ट्रक्चर प्लस सारा कोड आपके सामने है और इसी कोड को आज हम होस्ट करेंगे। उससे पहले मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ कि इस प्रोजेक्ट में क्या क्या हुआ है और कौन-कौन सी लैंग्वेज मैंने यूज़ की है। तो सबसे पहले मैंने यूज़ किया है इसमें Node.js, उसके बाद यूज़ किया है इसमें Express.js, उसके बाद यूज़ हुआ है EJS। EJS एक टेम्पलेट होता है जिसको एज ए जावास्क्रिप्ट ही काम करता है, वो मतलब H T M L plus J S का एक मिक्सचर होता है EJS, वो यूज़ किया है। इसका एक सेकंड ऑप्शन भी है इसको आप पग बोलते हैं, पी ओ जी, उसको यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने इसको यूज़ किया है EJS। और इससे अलग मैंने यूज़ किया है इसमें फ्रंट एंड में एच टी एम एल हुई है, सी एस एस हुई है, जे एस हुई है। तो राइट साइड में यहाँ पर इसका एक फोल्डर का स्ट्रक्चर है। मैं इसमें आपको दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ें काम की है। काम की तो सारी है, मतलब चीज़ें क्या क्या यूज़ हुई है वो दिखाता हूँ पहले आपको। इसमें सबसे पहले तो जो सबसे मेन फाइल होती है इंडेक्स डॉट जे एस, वो आपके सामने है, उसका कोड यहाँ पे है। और उसके बाद यूज़ हुए मैंने व्यूज़, व्यूज़ के अंदर फोल्डर से है काफ़ी सारे, इनके अंदर यूज़ है EJS फाइल, ये ऐसी होती है EJS फाइल का जो एक्सटेंशन होता है डॉट ई जे एस होता है। उसके बाद यहाँ पे राउट्स बने हुए हैं सारे, ऑथेंटिकेशन के राउट्स हुए, होटल के राउट हुए और रिव्यूज़ के। ये तो मैं आपको बताना भूल गया कि ये जो प्रोजेक्ट है वो एक होटल मैनेजमेंट सिस्टम है। आप इसमें होटल पोस्ट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, व्यूज़ कर सकते हैं। और एडिशनल चीज़ें मैंने क्या क्या यूज़ की है इसमें, लाइक ऑथेंटिकेशन, ऑथराइजेशन और पेमेंट मेथड ऐड की है, जो आप चाहे तो उसको पेमेंट कर सकते हैं, वो सक्सेसफुली और फेल हर चीज़ दिखाएगा। पैसे आपके अकाउंट में आ जाएंगे अगर आपने उसको अच्छे तरीके से किया तो। और इसमें यूज़ किया है मैंने अपवोट डाउनवोट, दैट मीन्स कि अगर आप किसी होटल को अपवोट देते हैं, लाइक करते हैं, डिसलाइक करते हैं, वो भी इसमें ऐड हुआ है। मैं इसके रीडमी फाइल में दिखा दूँ क्या क्या मेनली यूज़ हुआ है। हाँ, सबसे पहली चीज़ है फाइल अपलोड।
जैसे हम नॉर्मली किसी भी फाइल को अपलोड करते हैं वो सिंगल होती है, बट इसे मैंने मल्टीपल फाइल को एक साथ अपलोड किया है, सारे फ़ोटोज़ को, प्लस मैप की फंक्शनलिटी दी है इसके अंदर कि मैं लोकेशन डालूंगा, उसके कोऑर्डिनेट्स अपने आप बनेंगे और वो उसका मैप बना के आपके सामने दिखा देगा होटल के सौ पेज पर। फिर upward downward plus return URL का मतलब है अगर मैं किसी पेज पर हूँ और उस पेज को लॉगिन की ज़रूरत है तो जैसे मैं उस पेज पर जाऊँगा वो मेरे को रीडायरेक्ट कर देगा लॉगिन पेज पर, और लॉगिन करने के बाद मुझे वापस उसी पेज पर आना है, तो उसको बोलते हैं रिटर्न यूआरएल या फिर ओरिजिनल यूआरएल इसमें जो है। और ये लास्ट क्रिएटिव ये मैंने मूवमेंट डॉट जे एस यूज़ की है, रेटिंग के लिए स्टार रेटिंग यूज़ की है, सर्चिंग, पेजिनेशन और पेमेंट, ये कुछ खास फीचर्स है जो मैंने प्रोजेक्ट में यूज़ की है। अब मैं आपको फोल्डर का स्ट्रक्चर समझाता हूँ कैसे कैसे क्या क्या यूज़ किया है। सबसे पहली फाइल है इंडेक्स डॉट जे एस, जिसमें सबसे मेन फाइल होती है, और बैकएंड में मैंने यूज़ किया है मोंगो डी बी। मोंगो डी बी का जो ऑनलाइन वर्जन है क्लाउड वाला, एटलस करके कुछ नाम है उसका, वो यूज़ किया है। दिखा दूंगा आपको सारी चीज़ें। और डॉट एन भी यूज़ किया है फाइल के जो क्रेडेंशियल्स है उसको स्टोर करने के लिए। EJS फाइल हुई है टेम्पलेटिंग के लिए, टेम्पलेट इंजन के लिए। और यहाँ पे राउट्स हुए हैं। पब्लिक फोल्डर के अंदर सारे जो फॉन्ट्स है, इमेजेस है, स्क्रिप्ट है, स्टाइलिंग है, वो सभी इसके अंदर आ गए। मॉडल्स के अंदर सारे जो स्कीमाज बने होते हैं, टेम्पलेट बने हुए थे, उसके अंदर ये है। और मिडलवेयर के अंदर जो एज ए मिडलवेयर फंक्शन काम करते हैं, इसके अंदर वो स्टोरेज हुए हैं। और ये क्लाउडिनरी तो एक सेटअप होता है जो फाइल अपलोडिंग में यूज़ होता है, ये भी मैं आपको सिखा दूंगा। अगर आपको सीखना होगा कि फाइल को कैसे अपलोड करते हैं वो मैं आपको दिखा दूंगा। राउट्स हो गए, पब्लिक हो गए, व्यूज़ हो गए, ई एन वी हो गया, गिट इग्नोर तो आपको पता ही होगा जो फाइल को गिटहब के भेजने के लिए यूज़ होता है। जो फाइल आपको नहीं भेजनी है वो आप गिट इग्नोर के अंदर डाल देते हैं। और पैकेज डॉट जेसन, ये कुछ पैकेज है जो मैंने इंस्टॉल किए हुए हैं इसके अंदर। और रीडमी फाइल तो आपको पता ही है क्या है। तो मैं इसको दिखा देता हूँ एक कैसे चलता है। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि इस यूआरएल पे जो लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड है अभी के लिए बंद है। मैं वी एस कोड पे जाता हूँ, टर्मिनल ओपन करता हूँ और यहाँ पर टाइप करता हूँ नोडमोन स्टार्ट। इससे जो प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। सर्वर स्टार्ट हो गया है। अब डेटाबेस बाकी है, रोज डेटाबेस भी कनेक्टेड हो गया है। वापस आता हूँ ब्राउज़र पे, रिफ़्रेश करता हूँ तो प्रोजेक्ट आपके सामने है। काफ़ी मस्त प्रोजेक्ट है। मैं इसमें लॉगिन करके दिखाता हूँ। मैं लॉगिन पे जाता हूँ, साइन इन पे, ये इसका लॉगिन पेज है। मैं यहाँ पे साइन अप करता हूँ, जो एडमिन की ईमेल आईडी है मेरी। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे उसकी ईमेल आईडी आ जाएगी और मोर पे मैंने यहाँ पे कुछ फंक्शनलिटी दी है कि जिस नाम से लॉगिन हुआ उसका नाम और सारे होटल्स, नया होटल ऐड करना है, होम पेज पे जाना है, लॉग आउट करना है। उसके बाद यहाँ पे जाता हूँ जो होटल्स का राउट बना हुआ है, ये जो पेज है बेसिकली मैं इस पे जाता हूँ और यहाँ पर आते हैं मेरे जो सारे होटल्स मैंने यहाँ पर पोस्ट किए हुए हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे।
ये पेजिनेशन जो मैंने बताया था ना कि पेजिनेशन यूज़ हुआ है वो यहाँ पर हुआ है सारे पेजेस को लाने के लिए। और अगर मैं किसी भी होटल के अंदर जाता हूँ तो जो मैं बताया था ना कि फाइल्स को अपलोड करनी है, वो फाइल्स अपलोड होने के बाद कुछ ऐसा दिखेगी। यहाँ पे फाइल्स आ गई है। वो मैंने मैप बताया था तो मैप का ऐसे आता है मैप यहाँ पर कि मैं बस लोकेशन डालूँगा दिल्ली, और दिल्ली का मैप बना के आपके सामने खुद से बना देगा सारी चीज़ें। और यहाँ पे एडिट करना है, डिलीट करना है, और नीचे और अलग सी चीज़ें जो आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे रेटिंग का सिस्टम दिया है मैंने कि आप अगर रेटिंग करोगे तो रिव्यूज़ ऐड करोगे, हर चीज़ आएगी इसमें। कंप्लीट है, full stack, back end, front end, हर चीज़ हुई है। और बैक एंड के लिए मैं दिखाता हूँ, इसमें यूज़ हुआ है ये रहा मोंगो डी बी। और मोंगो डी बी पे इसका अगर आपको जाना हो कि मोंगो डी बी पे आप कैसे अकाउंट बना सकते हैं या डेटा कैसे स्टोर कर सकते हैं, अगर आपको ये भी जानना है तो आप कमेंट्स में जा कर के आप वहाँ पर टाइप कर दीजिए कि आपको मोंगो डी बी के ऊपर भी एक वीडियो चाहिए, तो मैं एक कंप्लीट tutorial इसके ऊपर बना दूँगा। अब यहाँ पे इसका डेटाबेस यूज़ हुआ है, ये इसका सारा प्रोजेक्ट हो गया। अब मेन चीज़ आती है सेकंड स्टेप में, ये जो कोड लिखा हुआ है इसको मुझे भेजना है गिटहब पर, क्योंकि सबसे पहली स्टेज तो वही है कोड को स्टोर करने के लिए। तो मैं जाता हूँ अपने गिटहब पर, ये आपके सामने मेरा यूट्यूब पेज है, इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं जाता हूँ गिटहब पर। गिटहब ओपन होने के बाद यहाँ पर एक फॉलो बटन आएगा, उसको फॉलो ज़रूर दबा दीजिएगा। यहाँ पर आएगा, मेरा तो एडिट प्रोफाइल आ रहा है। और मैं जाता हूँ रिपोजिटरी पर। मैं जिस रेपो को होस्ट करने वाला हूँ वो सबसे फर्स्ट है स्टेशंस के नाम से। मैं इसी को ओपन करता हूँ और यहाँ पर जितनी मेरी फाइल्स लोकली मैं दिखाई थी, ये वाली जो फाइल्स है सारी, ये मैंने सेंड कर दिया अपने गिटहब पर। अगर आपको जानना है कि सारे कोड को गिटहब के रिपोजिटरी के अंदर कैसे डालते हैं तो वो भी आप कमेंट में डाल दीजिएगा, मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो मैंने यहाँ पर सारा जो कोड था वो गिटहब पर डाल दिया है एक रिपोजिटरी बना करके। अब थर्ड स्टेप आती है कि हमें इस रेपो को या इस प्रोजेक्ट को होस्ट करना है। उसके लिए काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, तो मैंने उसमें से एक चूज़ किया जो मुझे भी पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है, वो है Render. मैं Render पे दिखाता हूँ, सर्च करता हूँ Render. तो गूगल पे सर्च किया Render, तो सर्च करते ही सबसे पहले जो लिंक आई है वो Render की ऑफिशियली आई है। मैं इसी को ओपन करता हूँ तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आप अगर पहली बार आए हैं तो आपको गेट स्टार्टेड करना है यहाँ पर, उसके बाद अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाने में कुछ नहीं है, बेसिकली ईमेल आईडी और नेम वगैरह डालना है, पासवर्ड डालना है, तो आपका अकाउंट बन जाएगा। अकाउंट बनाने के बाद जाना होगा साइन इन पर। मेरा अकाउंट बना हुआ है तो मैं साइन इन करता हूँ। ईमेल आईडी पासवर्ड डालना है, साइन इन करता हूँ।
तो साइन इन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पर ये सारी लिस्ट आ जाएगी। अगर आपने कोई प्रोजेक्ट होस्ट किया होगा तो यहाँ पे लिस्ट आएगी, जैसे मेरे यहाँ पर एक प्रोजेक्ट मेरे पहले से होस्ट हो चुका है। अगर आपने कुछ भी होस्ट नहीं किया तो यहाँ पे कुछ बॉक्सेस बने आएंगे कि स्टैटिक वेबसाइट करना है या वेब सर्विस करना है, प्राइवेट सर्विस, काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे। तो या तो आप यहाँ पर एक न्यू बटन आएगा, इसको क्लिक करें, या यहाँ पे सबसे जो फर्स्ट वाला या सेकंड वाला बॉक्स आएगा उस पर लिखा होगा वेब सर्विसेज, या फिर आप यहाँ पर जो प्लस का बटन है ना इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा वेब सर्विस। मैं चूज़ करता हूँ वेब सर्विस। चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पे अपना गिटहब कनेक्ट करना होगा। यहाँ पे जो गिटहब लिखा हुआ है इसके नीचे ऑप्शन आएगा कनेक्ट योर गिटहब, तो क्लिक करेंगे तो उसको अलाउ कर देना, तो आपका जो गिटहब वो कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद यहाँ पर आपकी जो सारी रिपोजिटरी होगी, लिस्ट होगी, वो आपके सामने आ जाएगी। तो मुझे जो होस्ट करना है प्रोजेक्ट ये वाला, उसका नाम है स्टेसेंस। मैं वापस जाता हूँ Render की वेबसाइट पे और यहाँ पर सर्च करता हूँ जो मेरी वेबसाइट है या प्रोजेक्ट है उसको होस्ट करने के लिए। स्टेसेंस लिखा, ये आगे सामने रिपोजिटरी, मैं क्लिक करता हूँ कनेक्ट पर। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर देना होगा प्रोजेक्ट का नाम, तो मैं इसका नाम रखता हूँ होटल हब। नाम देने के बाद रीज़न बाय डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। ब्रांच में हमेशा मेन चूज़ करना है, यहाँ पर सारी ब्रांचेज आ जाएगी इसकी, बट मैं चूज़ करता हूँ मेन क्योंकि मेन ही सबसे मेन ब्रांच होती है। उसके बाद रूट डायरेक्टरी को एज ए छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। रन टाइम में चूज़ करना है नोड, क्योंकि हम नोड की एप्लीकेशन बनाई है तो नोड चूज़ किया। उसके बाद आते हैं बिल्ड कमांड। इससे पहले आपको अपने कोड में एक चीज़ करनी है, वो मैं दिखा देता हूँ। जैसे मैं जाऊँगा पैकेज डॉट जेसन में यहाँ, और यहाँ पे लिखा हुआ है स्क्रिप्ट। इसमें आपको दो चीज़ ऐड करनी है। पहली चीज़ क्या है, start node dot front slash index dot J S. Start से क्या है कि वो जो कमांड होती है, जैसे एन पी एम स्टार्ट होती है उसी टाइप से, तो जो स्टार्ट है तो नोड लिखेगा और ये जो फाइल का पाथ है, मेरी जो सबसे मेन फाइल है इंडेक्स डॉट जे एस। अगर आपकी फ़ाइल किसी और नाम से है तो उसका यहाँ पर पाथ देना है और फाइल का नाम स्टार्ट के अंदर। दूसरी जो कमांड डालनी है वो है build, B U I L D, उसमें लिखना होगा N P M run build. तो ये दो लाइन आपको अपने कोड में ऐड करनी होगी, स्टार्ट और बिल्ड। तो ये दो लाइन मैंने कोड में लिखी और एक नई ब्रांच बना करके उसको भेज दिया अपने गिटहब पर। तो चेक करता हूँ गिटहब पर आई है नहीं आई है। मैं जाता हूँ गिटहब पर, तो यहाँ जो नई ब्रांच थी वो आ गई है वर्क थर्टीन के नाम से। मैं इसको मर्ज कर लेता हूँ जल्दी से, क्रिएट पुल रिक्वेस्ट, उसके बाद merge pull request, confirm merge. ये मर्ज हो चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने दो कोड कौन से ऐड किए थे। मैं जाता हूँ यहाँ पैकेज डॉट जेसन, और स्क्रिप्ट के अंदर ये रहा मेरा कोड जो मैंने ऐड किया है अभी दो लाइन। अब वापस आता हूँ Render की वेबसाइट पे और मैं यहाँ से आकर के बैक कर देता हूँ, रिफ़्रेश करता हूँ। रिफ़्रेश करते ही यहाँ पर जो मेरी रिपोजिटरी वो दिखा दिया कि अभी कुछ सेकंड पहले ही अपडेट हुई है। मैं यहाँ पर फिर भी सर्च कर लेता हूँ स्टे सेंस के नाम से। ये रही सबसे पहले वाली जो है, यही थी जो एक सेकंड पहले अपडेट किया आपके सामने मैंने। मैं क्लिक करता हूँ कनेक्ट पर, उसके बाद प्रोजेक्ट का नाम hotel hub, region by default, branch main, ठीक है, और फिर रूट डायरेक्टरी तो कुछ नहीं करना इसमें। रन टाइम में चूज़ करना है नोड, और बिल्ड कमांड में आपको जो यहाँ पर लिखा है ना यार्न, इसको हटा देना है और यहाँ पर टाइप करना है एन पी एम इंस्टॉल। ये लिखा है एन पी एम इंस्टॉल। उसके बाद आता है स्टार्ट कमांड, इसमें आपको टाइप करना है जो लिखा होगा उसको हटा दीजिएगा और यहाँ पर लिखना है एन पी एम स्टार्ट। ये दो वही लाइन है जो हमने अभी कोड में ऐड की थी। पहला बिल्ड कमांड में लिखना है N P M install, start command में लिखना है एन पी एम स्टार्ट। ये दो चीज़ें यहाँ पर ऐड की। नीचे यहाँ पर फ्री वाला चूज़ रहने दीजिए बाय डिफ़ॉल्ट। और सबसे आखिर में जाकर मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट वेब सर्विस। तो यहाँ पर आपके सामने जो है प्रोजेक्ट होस्ट हो रहा है। दिखा, मैं यहाँ पर दिखाता हूँ कि इन प्रोग्रेस लिखा हुआ है और यहाँ पर उसकी जो कमांड्स है वो रन हो रही है। तो यहाँ पर थोड़ा टाइम लग सकता है इसको कमांड कंप्लीट होने में, जितना बड़ा आपका प्रोजेक्ट रहेगा उस हिसाब से ये टाइम लेगा। तो सारी चीज़ें वीडियो में आपके सामने रहेगी, मैं वीडियो में कोई कट नहीं करूँगा, आपके सामने दिखा कितना टाइम लगा है और अगर कुछ एरर आती है तो वो भी साथ में सोल्व करेंगे। तो तब तक वेट करते ही कंप्लीट नहीं हो जाता। इस प्रोजेक्ट के होस्ट होने के बाद हमें इसमें ऐड करने होंगे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स, जो कि हमने डॉट ई एन वी में सेव किए थे। मैं दिखा देता हूँ अपने कोड में। यहाँ पर एक फ़ाइल थी डॉट ई एन वी करके, ये रही, और इसे मैंने कुछ वेरिएबल्स बनाए हुए हैं जिसको मैं अपने प्रोजेक्ट में यूज़ किए। ये सभी मेरे जो क्रेडेंशियल्स है वो मैंने इसके अंदर स्टोर किए हुए हैं और इन्हीं सबको डालने हो गए इस प्रोजेक्ट के अंदर। तो पहले एक बार ये होस्ट हो जाए तो उसके बाद मैं इनको आपको दिखाऊंगा कैसे होना है। तो आपके सामने कुछ लिखा हुआ भी आया, आपने देखा हो कि अपलोडिंग बिल्ड और build uploaded in 21 second, build successful. अभी डिप्लॉय हो रहा है, सबसे लास्ट कमांड वही है डिप्लॉइंग। तो जैसे इसकी डिप्लॉयमेंट ख़त्म होगी उसके बाद हम सेट करेंगे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स। तो डिप्लॉइंग तो कंप्लीट हो चुकी है और स्टार्टिंग वेब सर्विस भी सही हो चुका है। तो यहाँ पर एक दिक्कत है कि हमने जो इन्वायरमेंट वेरिएबल्स अभी तक सेट नहीं किए थे वही एरर है। तो मैं जाता हूँ इन्वायरमेंट में यहाँ पर और क्लिक करता हूँ इन्वायरमेंट वेरिएबल्स। अब जो मेरा डेटा ई एन वी फाइल के अंदर था डॉट ई एन वी के, वो सभी मुझे यहाँ पर लाना है की और वैल्यू के पेयर में। तो चलिए इस काम को भी करते हैं। सबसे पहले मेरा पोर्ट, मैं यहाँ से पोर्ट कॉपी किया और की में कर दिया पोर्ट। उसके बाद जो उसका डेटा था कॉपी किया वैल्यू के अंदर और क्लिक करता हूँ ऐड इन्वायरमेंट वेरिएबल, क्योंकि दूसरा भी ऐड करना है। तो मैं जल्दी से करके सारे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स को टाइप कर लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने सारे ई का डेटा यहाँ पर स्टोर कर दिया है, सेट कर दिया है। जैसे मेरा डेटाबेस हुआ था, पोर्ट हुआ, सेशन का पासवर्ड हुआ और क्लाउडिनरी का जो क्रेडेंशियल्स थे वो सभी यहाँ पर मैप बॉक्स के और स्ट्राइप के। स्ट्राइप क्या है, जो पेमेंट मेथड होता है, जो पेमेंट गेटवे होता है, वो स्ट्राइप की भी देता है और पेटीएम भी देता है हमारे यहाँ पर लोकली। तो स्ट्राइप जो है वो इंटरनेशनल पेमेंट्स के लिए, अगर आपको जानना है कि स्ट्राइप को कैसे यूज़ करते हैं या फिर अपनी वेबसाइट में पेमेंट का गेटवे कैसे ऐड करते हैं, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिएगा। दूसरा मैप बॉक्स का टोकन ऐड किया है। मैप बॉक्स क्या है कि अगर आप अपनी वेबसाइट में मैप दिखाना चाहते हैं तो ये उसके लिए यूज़ होता है। अगर आपको ये भी जानना है तो इसका भी कमेंट बॉक्स में टाइप करिए। तीसरी चीज़ क्लाउडिनरी यूज़ होती है, डेवलपर्स यूज़ करते हैं। फाइल्स को अपलोड किया, उसकी लिंक बनाई, उसको सेट करते हैं, तो उसके लिए प्लेटफॉर्म होता है क्लाउडिनरी, वो यूज़ किया है। तो वापस आते हैं प्रोजेक्ट पे। तो सारे ई का डेटा सेट करने के बाद मैं क्लिक करता हूँ सेव चेंजेस और नीचे जाता हूँ तो सारी चीज़ें बाय डिफ़ॉल्ट ठीक है। वापस जाता हूँ यहाँ पर इवेंट्स पे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक डिप्लॉय का बटन आ गया है। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ डिप्लॉय पर, तो ये वापस से इन प्रोग्रेस दिखा रहा है क्योंकि पहले जो बिल्ड बनाया था उसमें वेरिएबल सेट नहीं किए थे, वो इसलिए फेल हो गया था। लेकिन इस बार हमने इन्वायरमेंट वेरिएबल सेट कर दी है। वापस से क्लिक किया डिप्लॉय पर और आपके सामने इसका जो डिप्लॉयमेंट प्रोसेस है, ये वाली जो प्रोसेस है ना डिस्क डिप्लॉयमेंट वाली, इसमें जो टाइम लगता है वो डिपेंड करता है आपके प्रोजेक्ट पर कि अगर आपका प्रोजेक्ट बहुत छोटा सा है तो बहुत जल्दी हो जाएगा, बट अगर आपका प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है, हैवी प्रोजेक्ट है, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। बाकी डिपेंड करता है इसके जो फ्री और जो प्रीमियम प्लान्स है उसके हिसाब से भी कुछ डिपेंड करता है। मेरा फ्री वाला है तो जितना टाइम होगा वो सब आपके सामने होगा। तो जैसा कि आप अपने सामने देख सकते हो कि बिल्ड अपलोड हो चुका है, प्लस बिल्ड सक्सेसफुल बन चुका है। अभी चल रहा है डिप्लॉयमेंट इसका, और डिप्लॉयमेंट भी हो गया। उसके बाद N P M store भी, एन पी एम स्टार्ट भी हो गया है, सर्वर भी चल गया, डेटाबेस भी कनेक्ट हो गया है। हाँ, तो अभी हमारा ये जो दिख रहा है ना, ये तो मेरे प्रोजेक्ट में था इसलिए आ रहा है। आप यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर लिखा है लाइव, इसका मतलब कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो सक्सेसफुली बिल्ड हो चुका है, डिप्लॉय हो चुका है और उसकी जो लिंक है वो यहाँ पर आ चुकी है। अगर आप इसको स्क्रॉल करेंगे ऊपर तो यहाँ पर एक लिंक आ चुकी है। मैं क्लिक करता हूँ डैशबोर्ड पर, यहाँ पर सबसे ऊपर टॉप पे, तो यहाँ पर आपके सामने दो प्रोजेक्ट दिख रहे होंगे लिस्ट में, पहला होटल हब और दूसरा मेरा पहला प्रोजेक्ट है, ये भी फुल स्टैक का था। तो ये वाला प्रोजेक्ट था, ये भी आपके सामने होस्ट किया है फ्यू सेकंड्स एगो। तो मैं क्लिक करता हूँ इसी वाले प्रोजेक्ट पर जो अभी होस्ट किया है, और यहाँ पर एक सक्सेस का आपको टिक भी दिख रहा होगा ग्रीन में, और ये रही उसकी प्रोजेक्ट की link hotel hub on render dot com. मैं क्लिक करता हूँ कॉपी यूआरएल पर, नई टैब में जाता हूँ, पेस्ट एंड गो।
तो अभी ये थोड़ा टाइम लेगा क्योंकि इसको कोड को चेंज करना है एक ऑनलाइन बिल्कुल लाइव वेबसाइट में। तो यहाँ पर पाँच दस मिनट का अगर आप वेट करोगे तो ये सही हो जाएगा। तो वेबसाइट को होस्ट करने के बाद सारा प्रोसेस आपने देखा। तो होस्ट होने के बाद उसको थोड़ा बहुत टाइम लगता है, पाँच दस मिनट लग सकते हैं या फिर ज़्यादा भी टाइम लग सकता है। तब तक के लिए सामने आता रहेगा इंटरनल सर्वर एरर। और जब वेबसाइट अच्छे से होस्ट हो जाएगी बैकएंड में इनकी वेबसाइट पर, तो आपकी वेबसाइट यहाँ पर लाइव हो जाएगी। बट मेरे केस में क्या हुआ था कि मैंने जब इसको होस्ट किया तो काफ़ी टाइम तक यही आता रहा। अभी मैंने वीडियो पोस्ट की थी बीच में, तो सेम एरर आता रहा, इंटरनल सर्वर एरर, बार बार यही एरर आता हुआ। तो मैंने क्या किया, मैं वापस से Render पर गया और इसको मैं वापस दिखाता हूँ मिनिमाइज़ करके। अगर आपके केस में भी सेम ऐसा ही है ना कि आपने होस्ट कर दिया, पंद्रह बीस मिनट वेट किया, बट फिर भी सेम यही एरर आ रहा है कि इंटरनल सर्वर एरर, और मैं यहाँ पर कंसोल करता हूँ तो कंसोल में जाता हूँ तो सेम एरर यहाँ पर दिखता है कि fail to load resources, the server respond with a status of 500। इसका सॉल्यूशन क्या है कि मैं वापस वेबसाइट पर जाता हूँ Render की, और ये वाला जो प्रोजेक्ट था ये था, मैं यहाँ पर जाता हूँ लॉग्स में। लॉग्स में जाने के बाद यहाँ पर कुछ लॉग्स है इसकी, मैं कर लेता हूँ इसको मैक्सिमाइज फुल स्क्रीन। और आपके केस में यहाँ जो भी एरर होगी होस्ट करते टाइम वो यहाँ पर शो हो जाएगी। मेरे इसमें क्या एरर आ रही थी कि मैं दिखा देता हूँ, अगर इसमें मिली तो मुझे। मैं ऊपर जाता हूँ, हाँ ये रहा। मेरे केस में एरर थी कि can not find module E J S, क्योंकि मैंने इस प्रोजेक्ट में यूज़ की थी EJS Templating इंजन और उसको मैंने पैकेज में इंस्टॉल नहीं किया था। तो उसके लिए मैं मैंने क्या किया था कि मैं गया था अपने प्रोजेक्ट में वापस गिटहब वी एस कोड में, और यहाँ पर एक कमांड रन की थी पैकेज इंस्टॉल करने की, एन पी एम, दिखा देता हूँ मैं यहाँ पर, ये रहा N P M I, N P M I E J S. इस कमांड को रन किया तो यहाँ पर मेरा पैकेज ऐड हो गया। आप देख सकते हो मैं यहाँ पर दिखा रहा है कि अभी कुछ मिनट्स पहले का है EJS, इसको ऐड किया। वापस से नया कोड जो बना था उसको गिटहब पर ब्रांच बना के भेजा, ब्रांच मर्ज की। मैं वापस से इस पर गया, रिफ्रेश किया, बट फिर भी मेरे को सेम एरर यही मिली थी कि इंटरनल सर्वर एरर। कुछ टाइम वेट किया कि होस्ट हो जाएगी, लेकिन फिर भी नहीं हुई थी। तो मैं वापस से इसकी वेबसाइट पर गया, लॉग्स में गया, जैसे यहाँ पर था मिनिमाइज़, यहाँ पर लॉग्स में गया था। लॉग्स में जाने के बाद मैं इसको मैक्सिमाइज़ करूँगा यहाँ से, और यहाँ पर भी आपको देखना है कि कुछ एरर तो नहीं आ रही है। तो मेरे यहाँ पर केस में एक एरर और थी, वो मैं दिखाता हूँ क्या थी। मैं थोड़ा यहाँ से ऊपर जाऊँगा, हाँ, ये रही एरर। ये एरर क्या थी कि डेटाबेस कनेक्ट हो गया था, सर्वर चल गया था, लेकिन जो सबसे लैंडिंग पेज होता है, सबसे जो फर्स्ट वाला पेज था, यहाँ पर उसकी स्पेलिंग मिस्टेक थी। मैंने जो नाम लिखा हुआ था वो कैपिटल में था, capital L A N D I N G, मतलब जो उसका एल था वो कैपिटल में था। लेकिन मैं जो यूज़ कर रहा था अपने कोड में, मैं दिखा देता हूँ, मैं यूज़ कर रहा था यहाँ पर कैपिटल में और जो फाइल का नाम था वो था स्मॉल में यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर कैपिटल एल, कैपिटल एल को स्मॉल में किया, तो अब फाइल का नाम और यहाँ पर लैंडिंग पेज का सेम हुआ, तो कोड में चेंज हुआ। तो नई ब्रांच बनाई गिटहब पर, कोड को भेजा गिटहब पर और एक नया डिप्लॉयमेंट स्टार्ट हुआ। इसका डिप्लॉयमेंट क्या है कि जैसे आप अपनी रेपो को फ्यूचर में अपडेट करते हैं तो ये वाली जो होस्टिंग रहेगी वो अपने आप से बिल्ड नया बना लेगी और कोड को अपडेट कर देगी। तो जैसे मैंने कोड को अपडेट किया गिटहब पर, मैं दिखाता हूँ, मैं बैक करता हूँ यहाँ से। तो जैसे ही आप अपने कोड को गिटहब पर मर्ज कर दोगे, डाल दोगे, तो वो जो रिपोजिटरी रहेगी वो अपने आप से बिल्ड बना देगी, कोड को अपडेट कर देगी। और अगर आपके केस में भी ऐसा एरर आ रहा है, इंटरनल सर्वर एरर, तो मैंने उसका सॉल्यूशन बताया कि लॉग्स में जाओ। यहाँ पर गए, लॉग्स में गए, कहाँ गए एरर लॉग्स, और यहाँ पर लॉग्स में जो एरर होगी वो आपको दिखा देगी। जैसे मैंने अपने केस में दो एरर आई थी, दोनों आपके सामने दिखा दी थी क्या क्या एरर थी और सोल्व कैसे किया। पहला EJS के मॉड्यूल था और दूसरा लैंडिंग पेज की स्पेलिंग मिस्टेक थी, टाइपो मिस्टेक थी, तो वो दोनों सही किया। कोड को गिटहब पर डाला, रेंडर ने अपने आप उस वेबसाइट का कोड उठाया गिटहब से और अपडेट कर दिया, नया डिप्लॉयमेंट बना दिया खुद से। और अभी जो सबसे लास्ट में मेरा डेटाबेस कनेक्ट हो गया, कोई एरर भी नहीं आई है, लॉग में देखा मैंने। तो मैं जाता हूँ इस पर और रिफ़्रेश करता हूँ इसको। तो रिफ़्रेश करने के बाद मेरे प्रोजेक्ट का प्रीव्यू आपके सामने है। ये रहा मेरा प्रोजेक्ट, और यही प्रोजेक्ट मैंने आपको लोकल पे दिखाया था। लोकल पे ये रहा वही प्रोजेक्ट, लोकल होस्ट 3000 URL आप देख सकते हैं यहाँ पर। और यही सेम प्रोजेक्ट मेरा ये रहा URL। अभी और जो URL है वो पब्लिक हो गया है, अगर कोई भी इसको गूगल पर सर्च करेगा तो ये आ जाएगा इंडेक्सिंग में, या फिर आप इस लिंक को जैसे मैं ऐसे कॉपी करता हूँ और इसकी जो रिपोजिटरी थी ये रही, मैं इसको यहाँ पर सेट कर देता हूँ, वेबसाइट में जा कर के पेस्ट किया, सेव चेंजेस, तो ये रही वो लिंक, जो भी इस लिंक पर क्लिक करेगा उसको मेरे प्रोजेक्ट का प्रीव्यू दिख जाएगा। जैसे मैं दिखा देता हूँ, मैंने इस पर क्लिक किया और मेरा प्रोजेक्ट आपके सामने ओपन हो गया। तो टेस्टिंग के लिए मैं दिखा देता हूँ होटल्स में जा कर के कि सारी चीज़ें हैं नहीं है, सारी चीज़ें हैं। अब मैं इसका ऑथेंटिकेशन चेक कर लेता हूँ लॉगिन पे जा कर के। लॉगिन के लिए मैं ब्राउज़र चेंज करता हूँ क्योंकि इसे मैंने जो लॉगिन के आईडी पासवर्ड है वो सेव किए हुए हैं। मैं यहाँ से यूआरएल कॉपी कर लेता हूँ इसका, यूआरएल कॉपी किया और एक न्यू टैब ओपन की, पेस्ट एंड गो। तो वही पेज आपके सामने ओपन हो गया। मैं यहाँ से साइन इन करता हूँ। मैं यहाँ पर इसका पासवर्ड टाइप कर देता हूँ। पासवर्ड आईडी दिया, पासवर्ड दिया, साइन इन किया तो साइन इन हो गया। ये रहा कंप्लीट, सही से हुआ है, आईडी आ गई है और यहाँ पर नाम आना चाहिए। नाम पंकज बालियान बिल्कुल सही है। ये रहा यहाँ पर पंकज बालियान। और ऐसे हुआ मेरा प्रोजेक्ट लोकल से लगा करके लिंक आ गई है, कंप्लीट हो गया है। तो एक बार मैं सारी स्टेप्स को रिव्यू कर देता हूँ। सबसे पहले फोल्डर का स्ट्रक्चर मेरा ये था। उसके बाद मैंने जो कोड लिखा वो आपके सामने ये रहा। इस कोड को मैंने डाल दिया गिटहब पर, जिसकी रिपोजिटरी ये रही, ये रही। और रिपोजिटरी बनाने के बाद रिपोजिटरी में दो चेंजेस करने थे। रिपोजिटरी नहीं मतलब कोड में दो चेंज करने थे। क्या था, पैकेज के जेसन में जाना है, इसमें जा कर के स्क्रिप्ट के अंदर ये दो लाइन ऐड करनी है, स्टार्ट और ये कमांड, बिल्ड और ये कमांड। ये दोनों कमांड मैं डिस्क्रिप्शन में टाइप कर दूंगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और कोड को भेजा गिटहब पर, कोड यहाँ पर आ गया। अब मैं गया Render की वेबसाइट पे, अकाउंट बनाया। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो साइन अप करें, अकाउंट है तो लॉगिन किया। उसके बाद यहाँ न्यू पर गया, क्लिक किया वेब सर्विस पर और उससे अपना जो गिटहब का अकाउंट था वो लिंक किया। उसके बाद रिपोजिटरी चूज़ की, कनेक्ट किया, प्रोजेक्ट का नाम दिया। और नाम देने के बाद दो चीज़ें यहाँ पर जो मेन थी वो मैं दिखा देता हूँ। मैं सेटिंग्स में जाता हूँ, नाम दिया था, ओरिजिन डिफ़ॉल्ट था, रिपोजिटरी वो उन्होंने उठा ली थी जब मैंने कनेक्ट पर क्लिक किया था। मेन चीज़ थी बिल्ड की कमांड, क्या देनी थी, npm install। स्टार्ट की जो कमांड थी वो देनी थी npm start, और नीचे एक ऑप्शन आया होगा डिप्लॉय करने का, उसको दबा दिया था। अब डिप्लॉय हो गया था फेल, क्योंकि मैंने वहाँ पर इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट जो वेरिएबल्स हैं उनको सेट नहीं किया था, जो कि डॉट ई एन वी के अंदर मेरी स्टोरेज थी। उसके लिए मैं गया यहाँ पर क्या था इन्वायरमेंट्स, और सारे इन्वायरमेंट वेरिएबल मैंने यहाँ पर स्टोर कर दिए थे। स्टोर करने के बाद सेव किया, सेव किया तो मैं गया इवेंट्स पे, देखा कि डिप्लॉयमेंट अपने आप से हो गया था। बट एक एरर जो आ रही थी वो थी इंटरनल सर्वर एरर, जो काफ़ी देर तक रही थी। उसका सॉल्यूशन क्या था कि अगर आपके केस में ऐसा ही है तो लॉग्स में जाओ, लॉग्स में दिखा देता है कि एरर क्या आ रही है, तो यहाँ पर दिखा देगा कि क्या एरर है। मेरे केस में मैंने फाइल का नाम गलत लिखा हुआ तो वो भी यहाँ पर दिखा दिया, और एक पैकेज इंस्टॉल नहीं किया था तो वो भी यहाँ पर दिखा दिया। मैं वापस से कोड में गया, पैकेज इंस्टॉल किया, प्लस फाइल का नाम सही किया, कोड को गिटहब पर डाल दिया, डालने के बाद Render की जो वेबसाइट थी उसने कोड अपने आप गिटहब से उठा लिया और एक नया बिल्ड बना करके रेडी कर दिया। लिंक आ गई, ये रही लिंक, और मैं इसको नई लिंक इसमें टैब में ओपन करता हूँ तो ये रहा मेरे प्रोजेक्ट का प्रीव्यू आपके सामने। अब ये लिंक आ गई है, आप इसको चाहो तो कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा आपका मन करे। तो ये थी सारी एक लोकल होस्ट के प्रोजेक्ट को पब्लिक करने की सारी जो स्टेप्स थी वो आपको डिटेल में मैंने बता दी है। अगर कोई भी स्टेप आपको क्लियर नहीं है ना तो वीडियो को थोड़ा पीछे ले जाओ, फिर से देखो, वो क्लियर हो जाएगी। अगर फिर भी कहीं पे डाउट आ रहा है, कोई एरर आ रहा है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिएगा, मैं सोल्व करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा। और जैसा आप गिटहब पर जाओगे तो मेरे गिटहब पे फॉलो कर देना, प्लस यूट्यूब पे जाओगे तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जो भी ये चीज़ें होती है कॉमन है, दबा देना सारी चीज़ें। तो यही था आज इस वीडियो में। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ और तब तक के लिए tata bye bye, take care, मिलते हैं अगली वीडियो में।